तो गाइस स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में और आज फाइनली Smackdown पर हमारे tribal chief head of the table Roman Reigns की वापसी हो चुकी है। साथ ही साथ वहां पर रैंडी ऑर्टन ने चैलेंज कर दिया है roman reigns को। तो क्या पूरा सीन हमें Smackdown पर देखने को मिला, उसी चीज के बारे में इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ। यानी हम बात करेंगे roman reigns और रैंडी ऑर्टन के फुल प्रोमो सेगमेंट के बारे में। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो में एंड तक बने रहिए।
तो मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं Wrestle Bug. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो गाइस सबसे पहले हम देखते हैं कि roman reigns यहाँ पर पूरी ब्लड लाइन के साथ रिंग में आते हैं। इसके बाद वो पॉल हेमन से माइक लेते हैं और वो ऑडियंस से कहते हैं Green Bay acknowledge me. Audience उन्हें बू करने लगती है। इसके बाद वो कहते हैं ठीक है ठीक है, अब बहुत हुआ, अब अपना मुंह बंद करो। वो कहते हैं मैंने ये नहीं किया होता अगर तुम अपनी बूज बंद रखते। वो कहते हैं कि ये क्रिसमस का टाइम है, ये हॉलीडेज का टाइम है और मैं यहाँ पर अपनी छुट्टियां एंजॉय करने आया हूँ और इस टाइम पर ये प्रमोशन का सीजन चल रहा है और क्योंकि मैं एक अच्छा बॉस हूँ, मैं एक बढ़िया ट्राइबल चीफ हूँ, तो जब कोई अच्छा कर रहा होता है हम उसे वो चीज बताते हैं और जब कोई बुरा कर रहा होता है तो हम उसकी पिटाई कर देते हैं। और आज रात हम एक ऐसे ही बंदे के बारे में बात करने वाले हैं जिसने कि पिछले कुछ टाइम में काफी कुछ सेक्रीफाइस किया है। ये बंदा समझता है कि फैमिली को रिप्रेजेंट करना कैसा होता है, ये बंदा समझता है कि फैमिली को टॉप पर रखना कैसा होता है और अगर मुझे कुछ भी होता है तो ये बंदा आगे आएगा और मेरे बाद लाइन में यही है। जिमी उसो पीछे खड़े होकर काफी ज्यादा खुश हो रहे होते हैं और उन्हें लग रहा होता है कि roman reigns उनकी बात कर रहे हैं और एक बार तो वो खुशी खुशी में अपनी जैकेट भी उतार देते हैं। यहाँ पर रैंडी रैंडी के चैंट्स लगने शुरू हो जाते हैं। roman reigns कहते हैं कि मैं यहाँ पर रैंडी ऑर्टन की बात नहीं कर रहा हूँ और ये बंदा ब्लड लाइन के लिए रिस्पॉन्सिबल होने वाला है, वो नेक्स्ट ट्राइबल चीफ होने वाला है। पीछे जिमी काफी ज्यादा खुश हो रहे होते हैं। roman reigns कहते हैं जिमी मुझे ज्वाइन करो और अपने भाई सोलो सिकोआ को मेरे साथ कॉन्ग्रेचुलेट करो। यहाँ पर हम देखते हैं कि roman reigns सोलो सिकोआ को गले भी लगाते हैं और जब तक ये सीन चल ही रहा होता है तभी हम देखते हैं कि यहाँ पर रैंडी ऑर्टन का थीम सॉन्ग बज जाता है और वो भी यहाँ पर रिंग में आ जाते हैं। रैंडी ऑर्टन कहते हैं कि पिछले 18 महीनों से मैं इसी मोमेंट के बारे में सोच रहा था, मैं सोच रहा था मैं क्या कहूंगा, मैं क्या करूंगा, लेकिन मैं सिर्फ तुम्हें ये कहना चाहता हूँ कि मैं तुम्हारे लिए आ रहा हूँ। तुमने मुझसे मेरे 18 महीने लिए, इसीलिए मैं तुमसे तुम्हारा सब कुछ लेने वाला हूँ और मुझे इस चीज से फर्क नहीं पड़ता कि ये काम पूरा करने के लिए मुझे तुम्हारी फैमिली के किसी भी मेंबर से गुजरना पड़े। ये आज शुरू होने वाला है और ये सब खत्म होगा रॉयल रंबल में, क्योंकि मैं तुम्हें चैलेंज कर रहा हूँ wwe चैंपियनशिप के लिए। roman reigns कहते हैं कि फैंस की आवाज सुनकर ये लग रहा है कि तुम इस चीज को डिजर्व करते हो, लेकिन रुको, तुम क्या कह रहे हो, तुमने इस चीज के बारे में 18 महीने तक सोचा, लेकिन मैंने तो तुम्हारे बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचा। तुम 18 महीने के लिए चले गए थे और तुमने अभी ऐसा कुछ भी नहीं किया कि तुम्हें ये चैंपियनशिप मैच मिले, इसीलिए तुम इस चैंपियनशिप अपॉर्चुनिटी को डिजर्व नहीं करते हो और तुम लाइन के पीछे जा सकते हो जहां तुम डिजर्व करते हो। ये पागलपन है, हर कोई चाहता है कि उसे ट्राइबल चीफ के साथ मैच मिले, वो भी बिना कुछ करे, वो बस यहाँ पर आ जाए और उन्हें चैंपियनशिप अपॉर्चुनिटी मिल जाए। और नहीं, ये ऐसे काम नहीं करता, तो इसीलिए तुम वो क्यों नहीं करते जो कि तुम करते हो, क्यों ना तुम अपना सर पीटो और तुम उन आवाजों को सुनो जो तुम्हारे दिमाग में चल रही है। ये 2007 नहीं है, मेरा लेवल तुमसे और सबसे काफी ज्यादा ऊपर जा चुका है और तुम्हारे दिमाग में जो आवाजें चल रही हैं वो तुम्हें ये कह रही है कि रिंग से अभी बाहर चले जाओ रैंडी, भाग जाओ, इस आदमी को अकेला छोड़ दो और अपने ट्राइबल चीफ की डिसरिस्पेक्ट मत करो और समझ जाओ अगर तुम्हारा मेरे साथ मैच होता है तो वो कोई 18 महीने की छुट्टी नहीं होने वाली, बल्कि वो तुम्हारा रिटायरमेंट होने वाला है, तुम कभी भी वापस नहीं आने वाले। रैंडी ऑर्टन कहते हैं क्या पता तुम ठीक कह रहे हो, क्योंकि मैं ट्राइबल चीफ की आंखों में देख रहा हूँ और मैं देख रहा हूँ तुम चेंज हो चुके हो और तुम अब काफी ज्यादा महान हो चुके हो, तुम केवल अब एक चैंपियन नहीं बचे, तुम अब एक लेजेंड बन चुके हो। लेकिन मैं भी काफी ज्यादा चेंज हो चुका हूँ, लेकिन एक चीज जो रैंडी ऑर्टन हमेशा से था और हमेशा रहेगा वो है एक लेजेंड किलर। इसके बाद रैंडी ऑर्टन roman reigns को एक आरकेओ लगाने जाते हैं, लेकिन roman reigns को आरकेओ नहीं लगता और roman reigns नीचे गिर जाते हैं। रैंडी कहते हैं कि तुमने कहा तुम मेरे बारे में नहीं सोचते, लेकिन अब तुम्हें सोचना चाहिए और रुको मेरे सर में कुछ आवाजें आ रही हैं और वो आवाजें मुझे ये कह रही हैं रोमन शायद तुमने अपनी पैंट फाड़ दी है। और एक और चीज जो वो मुझे कह रही है वो ये है कि डैडी अब वापस आ चुका है। इतना कहकर रैंडी ऑर्टन माइक फेंक देते हैं और ये सेगमेंट यहीं पर खत्म हो जाता है। तो गाइस यही था आज का roman reigns और रैंडी ऑर्टन का फुल प्रोमो सेगमेंट जो कि हमें Smackdown के एपिसोड में देखने को मिला। बाकी चीजें देखकर तो ये लग रहा है कि हमें रॉयल रंबल में roman reigns और रैंडी ऑर्टन का ही मैच देखने को मिलेगा। आपके हिसाब से अगर roman reigns और रैंडी ऑर्टन का मैच होता है तो क्या रैंडी ऑर्टन roman reigns को हरा पाएंगे, वो आप कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही साथ अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।